हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए दोस्तों, हम लोग स्टार्ट करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर को। बहुत ही आप लोगों ने इस, इस दिन का इंतज़ार किया होगा कि कब डेट आएगी आईएएस का हम फॉर्म फिल करेंगे, तो वो डेट अब आज आ गई है। आज 14 फरवरी से आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी बताएंगे, लास्ट डेट क्या है, इसको मॉडिफिकेशन आप कब किस दिन कर सकते हैं, आयोग का नंबर भी दे देंगे कि आयोग से आप कैसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा भी मैं बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें बताने वाला हूँ, बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा, क्योंकि पूरा का पूरा जो Notification एक सौ छप्पन पेज का है ये हम सब कुछ इसमें बताने वाले हैं। ओके, और साथ में देखिए इसमें जैसे कि जो ओबीसी सर्टिफिकेट होता है नॉन क्रीमी लेयर का, वो भी बताएंगे किस डेट को, क्योंकि वो डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो सिग्नेचर फोटो है वो भी अपडेट मैं आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पर, और बहुत सारी चीज़ें ए टू जेड यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्लास को तो लाइक ठोक दीजिएगा, मैं एकदम ईजी वे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखिए लगातार जो वैकेंसी है वो तो कम होती चली जा रही हैं, जैसे आप लोग जानते होंगे। मैं लास्ट ईयर भी हर साल वैसे ये वीडियो बनाता हूँ, आप लोग देखिएगा कैसे एकदम स्लो बन गया भाई, एकदम ऐसी वैकेंसी गिरती चली आ रही थी, लेकिन थोड़ी सी वैकेंसी बढ़ी है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी नहीं बढ़ी है। जैसे आप लोग देख सकते हैं लास्ट ईयर, ये लास्ट ईयर के इसमें डेटा नहीं है, 2023 के इधर वैकेंसी कितनी आई थी, 1256 के करीब में लगभग में वैकेंसी थी। इस बार कितनी है भाई, पिछली बार से थोड़ी सी कम आई है, लगभग में 1206 के करीब में वैकेंसी आई है। तो भाई फिर भी चलो ठीक है, 1200 के करीब में है, ठीक है कि पहले के ट्रेंड से तो इधर ठीक है, लेकिन पिछली बार से, पिछले साल से तो थोड़ी सी कम है। लेकिन देखिए ये जो मैंने अभी 1206 वैकेंसी बताई है, यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखना है कि इसमें 150 सीटें हैं, वो किसकी हैं, आईएफएस की हैं, जो फॉरेस्ट सर्विस वन विभाग वाला होता है उसकी वैकेंसी है। और साथ में फिर जो शेष बसती हैं ये 1056 के करीब में ये बसती हैं जाकर के, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस वाली आईएएस वाली बसती हैं जाकर के। कुछ लोग सोचते हैं यार आईएएस का फॉर्म भरते हैं, सिर्फ आईएएस ही उसमें आईएएस की ही पोस्ट मिलती है, नहीं जो डीएम वाली है वो नहीं मिलती। इसमें देखिए बहुत सारी वैकेंसियाँ होती हैं, इंक्लूडेड होती हैं। तो देखिए जैसे कि आप लोग इधर देख सकते हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस होता है, फॉरेन सर्विस होता है, पुलिस सर्विस होता है। ये देखिए ये अखिल भारतीय सेवाएं, इसको और इसको, और आईएफएस वो जो वन विभाग वाला होता है, फॉरेस्ट सर्विस वाला होता है, इन तीनों को अखिल भारतीय सेवाएं भी बोलते हैं। फॉरेन सर्विस वाले को अखिल भारतीय सेवा नहीं बोला जाता है, आप लोग वैसे जानते होंगे इस चीज़ को, लेकिन जो न्यू मेंबर है वो चीज़ को नहीं जानते होंगे। इसके अलावा ग्रुप ए और ग्रुप बी की, ग्रुप ए की और कुछ ग्रुप बी की भी इसमें वैकेंसी आती है। टोटल मिलाकर के 21 तरह की पोस्टें होती हैं, तो जाकर के ये बारह सौ, बारह सौ छः वैकेंसी ये बनेंगी जा करके। और इसमें आईएफएस की भी ऐड कर लीजिए 150 के करीब में। तो देखिए कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा है। अच्छा ये देखिए अभी हम पूरा Notification बात करेंगे, लेकिन अगर आप लोग पेपर दे रहे होंगे तो हिंदी मीडियम वालों को टेस्ट सीरीज़ की बहुत समस्या आती है, ऑन टाइम पर नहीं मिल पाती है, तो आप लोग बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में ले सकते हैं, क्योंकि हम लोग भी बाई किए हैं। तो आप लोगों के लिए एक छोटा सा कॉन्ट्रीब्यूशन है, निन्यानवे रुपये में आप किसी भी कोचिंग की टेस्ट सीरीज़ ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप। इसका लिंक आप लोगों को एक कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में आप लोगों के लिए पिन मैसेज में मिल जाएगा। फ्री ग्रुप भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, और नीचे देखिए पेड ग्रुप दिए रखे हैं बहुत सारे, आप लोग पढ़ लीजिएगा, या फिर all in one group join कर लीजिएगा। तो इसमें आप लोगों के लिए जो भी आईएएस और PCS की बहुत सारी कोचिंगों की टेस्ट सीरीज आप लोगों को मिल जाएगी। चलिए अभी हम लोग आते हैं डायरेक्ट अपने Notification के ऊपर। देखिए अगर हम Notification की बात करें तो सबसे पहले तो बात आती है, देखिए जो डेट है, जो फॉर्म भरने की डेट है वो चौदह दो दो हज़ार चौबीस देखने को मिलेगी। ओके, और यहाँ पर अगर हम बात करें कि लास्ट डेट कब है तो 5 मार्च को भैया लास्ट डेट है। 5 मार्च से पहले फॉर्म को फिल कर दीजिएगा, लेकिन अभी आप फॉर्म को फिल नहीं कर सकते अगर आप ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो निश्चित तौर पर आपको एक समस्या आएगी, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। थोड़ी देर मेरे साथ में रुके रहिएगा तो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँगा। जैसे देखिए how to fill, इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ पहले। देखिए हम सबसे पहले बात करते हैं how to fill, fill कैसे करना है। तो देखिए आप लोगों ने ओटीआर किया होगा, उस ओटीआर को लॉगिन कर लेना। अगर ओटीआर नहीं किया तो आप लोग ओटीआर कर सकते हैं। आपको UPSC, UPSC online dot N I C पर जाना है, यही ऑफिशियल वेबसाइट है, सभी लोग जानते होंगे, इस पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। इसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा, डायरेक्ट आप क्लिक करके भी फॉर्म पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर मॉडिफिकेशन इन ओटीआर जो प्रोफाइल है उसको भी आप लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि भाई आप इसको कर सकते हैं। और देखिए जो ओटीआर है ये लाइफ टाइम के लिए रजिस्ट्रेशन होगा, मतलब एक बार आप लोगों को कर देना है रजिस्ट्रेशन तो जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी वाला ये साथ देगा, मतलब चाहे आपकी गर्लफ्रेंड साथ दे ना दे लेकिन ओटीआर आपका साथ देगा, तो ध्यान रखना है इसके लिए। और ओटीआर जैसे आप ओटीआर आईडी भूल गए हो तो भी कोई समस्या वाली बात नहीं, मैं आपको बता दूंगा किस तरह से लॉगिन करना है। देखिए लेकिन जो एप्लीकेशन है उसे मॉडिफिकेशन करना है, जैसे आपने फॉर्म भरा और फॉर्म में मॉडिफिकेशन करना है, कोई बदलाव करना है, संशोधन करना है, तो वो संशोधन कैसे करेंगे। तो देखिए यहाँ पर फॉर्म पाँच मार्च को तो विंडो बंद हो जाएगी फॉर्म फिल करने की, लास्ट डेट कब है, पाँच मार्च है। तो उसके अगले दिन ही, कब, उसके अगले दिन ही 6 मार्च 2024 से लेकर के 22 मार्च, बाईस, सॉरी बाईस नहीं, 12 मार्च 2024 तक ये फॉर्म है, मतलब लगभग में 6 दिन तक करेक्शन चलेगा। तो ध्यान रखना है जैसे ही लास्ट डेट है तो लास्ट डेट के अगले दिन आप करेक्शन कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत दिनों तक नहीं मिलने वाला है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ओके, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर कोई भी गलती हो जाती है तो एक, एक बार संशोधन का मौका आपको मिलने वाला है। लेकिन गलती करना ही क्यों है, तो इसी वजह से तो आरजे सर यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं। देखिए यहाँ पर आईडी प्रूफ के रूप में आप बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, आधार कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो, कार्ड हो गया, पैन, पासपोर्ट और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। देखिए लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो अभी हम लोग बात किए थे, लास्ट डेट है वो 5 मार्च 2024 6 बजे शाम तक, लेकिन शाम को 6 बजे तक सर्वर डाउन हो जाता है। तो आप लोगों के लिए क्या करना है, जल्द से जल्द आपको फॉर्म फिल कर देना है। लेकिन फिल कहाँ पर करना है तो ये देखिए U P S C online dot N I C dot in पर जाकर के आप लोग कर सकते हैं। ओके, देखिए, और यहाँ पर बहुत स्पेशली मेंशन कर दिया है UPSC ने कि भैया जो एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड हम आपके घर पर पोस्ट नहीं करने वाले, आपको ऑनलाइन ही डाउनलोड करके प्रिंट कराना होगा। पाँच दस रुपये जा करके करा लियो जा करके, वरना पेपर चला जाएगा। तो देखिए, लेकिन एडमिट कार्ड कब आएगा, तो एडमिट कार्ड है जैसे आपकी डेट कब है, छब्बीस छब्बीस मई को आपको पेपर है ना, तो 26 मई का आपका पेपर है, तो लगभग में थ्री वीक्स पहले आ जाता है। ओके, तो ये ध्यान रखना है, मतलब तीन सप्ताह पहले एडमिट कार्ड आ जाता है, आप लोग सिंपली निकाल सकते हैं। यहाँ पर नोट नहीं किया है, वैसे हमने आपको बता दिया, और वैसे डेट भी आ जाएगी, नोटिफिकेशन आपके पास में आ जाएगी। देखिए यहाँ पर अगर आप रॉन्ग आंसर करते हैं तो भैया नेगेटिव मार्किंग है, तो अच्छे से आप लोगों को करना है, जब पेपर आप लोग देंगे तो अच्छे से देना है। जैसा सभी लोग जानते हैं वन थर्ड क्या होती है, माइनस मार्किंग होती है। अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ UPSC भाई बता दिया है पहले ही कि देखिए अगर आपके क्वेश्चन आपको लगता है क्वेश्चन क्या है गलत है, इसमें कोई मिस्टेक है, तो आप उसमें UPSC को जाकर के आप बता सकते हैं कि हाँ ये क्वेश्चन गलत है भाई, हम इसको काउंटर करना चाहते हैं एक तरह से। तो लेकिन ये बोला गया है कि देखिए जो अगला दिन होगा, पेपर जिस दिन होगा ना, एग्जामिनेशन होगा, मतलब एग्जामिनेशन डेट होगी, जैसे 26 मई को पेपर है तो 26 मई को जो पेपर है, फिर उसके बाद यहाँ पर बोल दिया गया है कि सेवन डेज के अंदर आपको क्या कर देना है भाई, UPSC को बता देना है ये ये क्वेश्चन है, इसमें एक दिक्कत है, तभी आपका वो मान्य होगा, वरना UPSC एक्सेप्ट नहीं करेगा, चाहे रो फिर चिल्लाओ चाहे कुछ भी करो कि भैया ये क्वेश्चन गलत था, ये सही था, वो सही था, ये कहते रह जाना, कुछ नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर सेवेंथ डे है वो फिक्स कर दिया है, सेवेंथ डे क्या है वो फिक्स कर दिया है शाम को 6 पीएम तक। ओके, तो जाकर के काउंटर कर सकते हैं जो भी आपको मिसलिनियस टाइप के क्वेश्चन लगते हैं कि हाँ ये वाले जो क्वेश्चन है भाई वो रॉन्ग है या फिर इनमें ऑप्शन गलत है या कुछ है, तो वो चीज़ है। देखिए अगर हम बात करें कि अगर UPSC से जाकर के गाइडेंस लेना है, किसी प्रकार से कोई दिक्कत आ जाती है, जैसे कि आपका एडमिट कार्ड है उसमें फ़ोटो नहीं आता है, सिग्नेचर नहीं आता है या कोई और समस्या आ जाती है, तो इसी वजह से आप लोग एडमिट कार्ड ऐसा नहीं है एक दिन बचा है आपके पेपर का फिर एडमिट कार्ड निकाल लें, पहले से निकलवा लीजिएगा, जिससे कोई समस्या होगी तो आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट कहाँ करना है, कॉन्टैक्ट देखिए आप लोग जो UPSC आप लोग फैसिलिटी में जाएंगे, फैकल्टी में जाएंगे, तो वहाँ पर जो आयोग है उसी आयोग में गेट नंबर सिक्स या फिर गेट नंबर तीन पर आप लोग जाएंगे जो पीछे है, वहाँ पर जाकर के आप बात कर सकते हैं। या फिर ये देखिए कॉन्टैक्ट नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर तो है, लेकिन देखिए इसमें बोला है कि दस बजे से लेकर के दस दस बजे से लेकर के शाम पाँच बजे तक आप इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन भाई ये कॉल वॉल लगता वगता नहीं है तो वो भूल जाइएगा, इस पर कॉल लगाते रहेंगे, आधी जान निकल जाएगी, लेकिन फ़ोन वोन नहीं उठता है। ओके, देखिए अगर हम बात करें कि यहाँ पर मोबाइल वोबाइल बैंड किया गया, जैसे आप लोग जानते हैं कि, कि किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक सामान है वो आप पेपर में एग्जाम हॉल में नहीं ले जा सकते, तो वो इस सारी चीज़ें बताई भैया, स्मार्ट वॉच, पेन ड्राइव, स्टोरेज वाली चीज़ें, कोई भी प्रोग्राम वाली चीज़ें आपको नहीं ले जानी है। तो जो हमारी अभी ये तो सभी लोग जानते हैं भाई, ऐसा नहीं करना है। देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, देखिए यहाँ पर कि देखिए फोटोग्राफ है वो बताया कि ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपको जब फ़ोटो लगाएंगे तो उसमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो देखिए इसमें बोला गया जो फ़ोटो है, जो फ़ोटो होगा वो दस दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, यानी कि इसका तात्पर्य ये है कि आपका फ़ोटो लेटेस्ट होना चाहिए। फ़ोटो के साथ में देखिए उसमें कैंडिडेट का नेम मेंशन होना चाहिए और साथ में यहाँ पर आ, किस डेट को फ़ोटो लिया गया है वो भी डेट है वो मेंशन की जानी चाहिए। यानी कि जैसे देखिए मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, मैंने इसको रखा है और देखिए बहुत सारी क्लासेस हैं, आप लोग जा करके देख सकते हैं। बजट भी पढ़ा दिया गया, बहुत प्यार से बजट पढ़ाया है विद नोट्स जा करके, एकदम मज़ा आ गया लोगों के लिए। ऐसी क्लासेस बजट की नहीं देखने को मिलेगी क्योंकि उसमें हर महत्वपूर्ण पॉइंट को हम उसमें डाले हैं और बहुत ही कम समय में, बहुत कम समय में, बहुत कम एनर्जी वेस्ट करके आप लोग सारी चीज़ें प्रिपेयर कर सकते हैं। करंट अफेयर भी पढ़ा रहे हैं, आप लोग जा करके देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर इस तरह से आपको फोटो लगाना है, जैसे कि मानते हैं ये क्या है, फोटो है, फोटो के नीचे आपको कैंडिडेट नेम हाथ हाथ से नहीं कंप्यूटराइज भी लिख देना है, कंप्यूटराइज लिख करके नीचे डेट उसमें लिख देनी है, जो डेट होगी मतलब जिस दिन आपने फोटो तो जिस दिन आप लोग फॉर्म भर रहे हैं उस दिन की आप लोग डेट डाल सकते हैं। ओके, लेकिन आपके पास में देखिए फ़ोटो है, आप कहेंगे यार फ़ोटो कहाँ खिंचाने जाए, देखिए अभी आपका लेटेस्ट आपने फ़ोटो खिंचाया है कुछ दिन पहले का, तो आप लोग लगा सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। लेकिन बहुत ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए कि उसमें आप पहचान भी नहीं आ रहे हैं, दूरबीन से देखा जा रहा है आपको तो भी नहीं समस्या आ रही है। और इसमें ये भी बोला कि देखिए फेस है वो जो भी एरिया कवर करेगा वो तीन बाई चार कम से कम एरिया फेस कवर किया होना चाहिए, जिससे फेस क्या हो क्लियर, ऐसा नहीं फेस इत, इतू छोटो सा दिख रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं, मतलब इतनी महत्वपूर्ण नहीं, आप लोग भी जानते होंगे कि फ़ोटो क्लियर होना चाहिए, नीट एंड क्लियर होना चाहिए, आपका चेहरा क्लियरली दिख रहा हो, इस वजह से ऐसी चीज़ बोली गई है। ओके, और यहाँ पर बोला है कि भाई थर्टी मिनट पहले ही चले जाना है आपको जब आपकी इंटरव्यू एंट्री होगी। और देखिए यहाँ पर वो सारी नाम बताए हैं कि आईएएस के साथ में और कौन-कौन सी पोस्टों पर यहाँ पर वैकेंसी निकली है। तो देखिए मैंने आपको बताया था ग्रुप ए बहुत सारी हैं, ग्रुप बी की भी इसमें कुछ वैकेंसी हैं वो इंक्लूड की जाती हैं। तो इस तरह से इन सारी वैकेंसी पे मिला करके होता है जा करके। और यहाँ पर कुछ बताया भी है कितनी कितनी वैकेंसी क्या है, जो हमारी महत्वपूर्ण की चीज़ नहीं है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए ये भी बताया है कि जो फिजिकल हैंडीकैप लोग होते हैं उनके लिए कुछ बेंच मार्क होते हैं कि वो कौन सी कैटेगरी में होंगे, वो लोग उन्हीं वही लोग इस चीज़ को जानते होंगे। तो यहाँ पर विभिन्न प्रकार की डिसेबिलिटी होती है, उसके डिफरेंट डिफरेंट नाम होते हैं, मतलब कैटेगरी होती है, तो वो डाला गया है ग्रेड वन टू थ्री इस तरह से डाला गया। तो ये बहुत लंबी लिस्ट है, इसमें देख सकते हैं कि देखिए जंप से लेकर के या फिर कोई सुन नहीं पाता है, कोई देख नहीं पाता है, ओके, तो उस तरह से इसमें बताया गया है। देखिए यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं जो प्रीलिम्स का जो सेंटर कहाँ कहाँ पर है। तो प्रीलिम्स के जो सेंटर हैं, मतलब प्री एग्जाम जो होगा उसके सेंटर लगभग में 80 जगह पड़ेंगे। कितने? 80 जगह क्या है प्री के सेंटर होंगे। आप लोग इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ जिससे आप लोग इसको देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर, अरे कहाँ चला गया, कहाँ कहाँ पर इसके सेंटर पड़े हुए हैं। तो एक बार आप लोग देख सकते हैं, मैं साइड से हट जाता हूँ। देखिए इस तरह से, तो नाम लूँगा तो बहुत लंबी लिस्ट हो जाएगी। इसी तरह से मेंस के, मेंस के ज़्यादा जगह नहीं पड़ता, जैसे 24 जगह ही मेंस होता है। तो मेंस के सेंटर भी आपको प्री के फॉर्म को फिल करते हुए ही मेंस, वो पूछ लेगा भैया मेंस कहाँ देना चाहते हैं, और साथ में ये भी आप बता दीजिए कि कौन से माध्यम में आप मेंस देना चाहते हैं, वो भी हम आपको बता देंगे। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो लोग नहीं जानते हैं कि आप मेंस हैं जो जीएस के पेपर होते हैं वो आप दूसरी लैंग्वेज में दे सकते हैं और मेंस है वो दूसरी लैंग्वेज में दे सकते हैं। इसका क्या तात्पर्य है, इंटरव्यू दूसरी लैंग्वेज में दे सकते हैं, इसका क्या तात्पर्य है ये भी आप लोगों को बता देंगे। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर अभी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट चीज़ को। यहाँ पर देखिए बताया गया है एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है। एलिजिबिलिटी का मतलब क्या है, जैसे देखिए आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो इसमें राष्ट्रीयता भी बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे देखिए यहाँ पर बोला गया है कि आईएएस के लिए, मतलब आईएएस के लिए, आईएफएस के लिए जो फॉरेन सर्विस है, और आईपीएस के लिए जो आईपीएस होती है, पुलिस सर्विस होती है, इंडियन पुलिस सर्विस होती है, इन तीन वैकेंसी के लिए यहाँ पर मस्ट है कि आप सिटीजन ऑफ इंडिया हो, यानी कि भारत के नागरिक हो, तभी आप इन तीन पोस्टों को ग्रहण कर सकते हैं, एलिजिबल हैं, अन्यथा नहीं। देखिए अन्य देश के लोग भी एलिजिबल हैं। देखिए यहाँ पर देखिए सिटीजन ऑफ अदर कैंडिडेट, जैसे हमने तो देखा लगभग में 21 पोस्टें होती है ना, उनमें से तीन पोस्टें हटा दो, शेष पोस्टें जो बची हुई ग्रुप ए ग्रुप बी की बहुत सारी वैकेंसी अभी हम आपको दिखाई दें, उनमें देखिए सिटीजन ऑफ इंडिया होगा तो भी चलेगा, और सब्जेक्ट ऑफ नेपाल होगा, सब्जेक्ट ऑफ भूटान होगा, और तिब्बत का रिफ्यूजी होगा, लेकिन रिफ्यूजी के लिए डेट यहाँ पर मेंशन कर दी है, इससे पहले का भाई होना चाहिए। और इसी तरह से कुछ स्टेट हैं जैसे कि केन्या हो गया, युगांडा हो गया, और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया हो गया, ये और इस, इस, इस तरह से बहुत सारे देश हैं। यहाँ पर बताएं कि भाई इधर के भी लोग होंगे जो माइग्रेटेड करके आए हैं, वो भी चलेगा। तो कुछ हैं जिस जिसमें आप लोग नहीं आते होंगे तो ये आप लोगों को नहीं पढ़ना है, लेकिन थोड़ा सा देख लिया आज, थोड़ी सी पहचान जान पहचान हो गई होगी भाई। देखिए अगर आप सब्जेक्ट ऑफ नेपाल हैं, भूटान हैं, तिब्बत के रिफ्यूजी हैं, तो वो लोग भी एलिजिबल हैं। अगर हम लोग एज लिमिट की बात करें, जो महत्वपूर्ण है, सबसे महत्वपूर्ण है, लोग बड़े कंफ्यूज रहते हैं, आज कंफ्यूज नहीं रहेंगे। देखिए देखिए फॉर्म फिल करने के लिए आपकी मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए? 21 ईयर होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? 21 ईयर, यानी कि 21 साल के आम वयस्क व्यक्ति होने चाहिए। 21 साल के वयस्क व्यक्ति होने चाहिए। लेकिन ये 21 साल कब काउंट की जाएगी? ये 21 साल है, ये 1 अगस्त 2024, यानी कि 2024 में आप लोग पेपर दे रहे हैं ना, तो 2024 में ये काउंट की जाती है, 1 अगस्त 2024 को काउंट की जाती है। ओके, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ अगर किसी की एज है वो एक अगस्त, एक, एक अगस्त 2023, ए, एक अगस्त 2023 के बाद की है, तो यानी कि वो पेपर नहीं दे सकता है, यानी कि अभी उसकी एज नहीं हुई है। 1 अगस्त 2023 या फिर उसके बाद का, बाद का उसका जन्म है तो वो पेपर नहीं दे सकते, यानी कि अभी उसकी 21 साल एज नहीं हुई है। लेकिन 1 अगस्त 2030 पहले का अगर उसका जन्म है तो वो पेपर दे सकता है। लेकिन कब तक दे सकता है? क्या बढ़ू भी पेपर दे सकते हैं? नहीं, देखिए यहाँ पर ध्यान रखना है, मिनिमम तो 21 साल है, मैक्सिमम यहाँ पर 32 साल बताया, यानी कि पेपर कोई कितने मैक्सिमम दे सकता है? मैक्सिमम एज है वो 32 ईयर देखने को मिलेगी। यानी कि इस, इस अनुसार अगर हम देखें कि 2 अगस्त 1992 से लेकर के 1 अगस्त यहाँ पर 2003 के बीच में अगर किसी की डेट ऑफ बर्थ इस बीच में है तो वो पेपर के लिए एलिजिबल है। लेकिन देखिए ये तो जनरल कैटेगरी की बात हो गई, लेकिन अब दूसरी कैटेगरी के लोग होते हैं उनके लिए छूट भी मिलती है। अब देखिए छूट का फंडा क्या है, देखिए यहाँ पर बोला गया है 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। देखिए रिलैक्सेशन की बात अगर हम लोग करें तो 5 ईयर का रिलैक्सेशन दिया गया है किसके लिए, जो एससी और एसटी वर्ग के लोग होते हैं। तो एससी और एसटी कास्ट से अगर बिलोंग करते हैं तो 5 साल और प्लस हो जाएँगे, यानी कि देखिए यहाँ पर क्या होगा, 32 साल की जगह पर 5 साल और ऐड कर दीजिए, टोटल कितना हो गया 37 साल। यानी कि वो लोग कितने साल तक पेपर दे सकते हैं, 37 साल तक पेपर दे सकते हैं। यानी कि एससी और एसटी कैटेगरी के लोग हैं वो 37 साल की उम्र तक पेपर दे सकते हैं। वहीं अगर हम लोग बात करें यहाँ पर अदर बैकवर्ड क्लास की अगर हम लोग बात कर लें तो देखिए जो अदर बैकवर्ड क्लास है तो अदर बैकवर्ड क्लास के लिए यहाँ पर 3 साल का रिलैक्सेशन मिलता है, यानी कि 32 साल तो मैक्सिमम एज है, प्लस 3 साल का उनको क्या मिल गया, छूट मिल गया, रिलैक्सेशन मिल गया, यानी कि वो लोग 35 साल, 35 साल अगर अदर बैकवर्ड क्लास में आते हैं तो 35 साल तक मैक्सिमम एज तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई फिजिकल हैंडीकैप में आता है, मतलब विकलांग की कैटेगरी में आता है, तो विकलांग की कैटेगरी में 10 साल का रिलैक्सेशन मिलता है, यानी कि 32 साल और प्लस यहाँ पर 10 साल कर दीजिए, यानी कि वो कितने साल तक, 42 साल तक यहाँ पर पेपर दे सकता है, 42 साल तक पेपर दे सकता है। इसके अलावा बहुत सारे जो देखिए एक्स सर्विस मैन होते हैं उनके लिए भी थोड़ी सी छूट दी जाती है 5 ईयर की। तो इधर आप लोग देख सकते हैं एक्स सर्विस मैन के लिए यहाँ पर बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, तो आप इसको देख सकते हैं। ओके, तो वो लोग जानते होंगे ऐसे लोगों की संख्या कम होती है, लेकिन आप लोग इसको स्किप करके या फिर पॉज करके आप लोग पॉज करके इसको पढ़ सकते हैं। देखिए इसी तरह से देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है, देखिए जो फिजिकल हैंडीकैप लोग होते हैं उनके लिए यहाँ पर 10 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, जैसा आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो देखिए आप लोगों के लिए ये क्लियर हो गया होगा, यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए 21 साल से 32 साल के बीच में होना चाहिए। वहीं अगर हम लोग अदर बैकवर्ड क्लास की बात करें तो वहाँ पर 21 साल से लेकर के 35 साल एज होनी चाहिए। और जो S C S T category से बिलोंग करते हैं वो इक्कीस साल से लेकर के फॉर्म भर सकते हैं, कब तक? सैंतीस साल तक भर सकते हैं। और कोई जो फिजिकल हैंडीकैप में आते हैं तो वो लगभग में बयालीस साल तक फॉर्म डाल सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ है, आप लोग इस चीज़ को समझ गए होंगे। देखिए अगर हम बात करें मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें, देखिए भैया फॉर्म डालने के लिए एज तो पूरी है, लेकिन इसके अलावा एक और चीज़ होती है। कुछ लोग कहते हैं कहते हैं हम सिर्फ बीए किए हुए हैं, क्या फॉर्म डाल सकते हैं? भाई ये देखिए UPSC ने सिंपल मेंशन किया है कि भाई क्या चाहिए, ग्रेजुएशन की डिग्री चाहिए भाई, कोई भी यूनिवर्सिटी से आप किए हुए हो, बस वो फर्जी फर्जी ना हो। अब देखिए अगर आप ग्रेजुएशन आप किसी से भी किए हो, चाहे वो बीए हो, बीएससी हो, या फिर आप लोग एमबीबीएस किए हो, या फिर आईआईटी किए हुए हो, बीकॉम किए हुए हो, इससे कोई मैटर नहीं करता है। बस ग्रेजुएशन होना चाहिए, साइंस से है, आर्ट से है, बायो से है, वो कोई मैटर नहीं करता है कि कॉमर्स से है, किससे किया हुआ है, कौन सी यूनिवर्सिटी से किया हुआ है, रेगुलर किया हुआ है या फिर डिस्टेंस लर्निंग से किया हुआ है, आप पेपर दे सकते हैं। आपने फर्स्ट कैटेगरी से पास किया है या फिर थर्ड कैटेगरी से पास किया है या फिर ग्रेस दे करके पास किया है तो भी फॉर्म भर सकते हैं। यानी कि मेरिट चाहे कोई भी हो तो भी फॉर्म भर सकते हैं। कुछ लोग सोचते हैं, कुछ लोग सोचते हैं हमने डिस्टेंस लर्निंग से, जैसे कि इग्नू उग्नू से हमने बीए कर लिया है तो डिस्टेंस लर्निंग से प्राइवेट या फिर हमने बीए वीए किया है तो क्या हम फॉर्म डाल सकते हैं? यस, आप फॉर्म डाल सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। ओके, और आप किसी भी लैंग्वेज से हो, कोई भी आपने, आपके पास कुछ लोगों के पास में, कुछ लोगों के अंदर ये भी डाउट रहता है, यार हमारे पास बीए या फिर किसी बीएससी जब हम किए थे तो उस समय हमारे पास हिस्ट्री नहीं था, हमारे पास लिटरेचर नहीं था, हमारे पास ज्योग्राफी नहीं थी, हमारे पास सोशलॉजी नहीं थी, क्या हम वो भी ऑप्शनल ले सकते हैं? हमने ग्रेजुएशन में तो नहीं पढ़े हैं तो उससे कोई मैटर नहीं करता। आपने ग्रेजुएशन है वो साइंस साइड से किया, आर्ट साइड से किया, आप जो चाहें जैसा चाहें वैसा ऑप्शनल आप ले सकते हैं। चाहे आप आर्ट साइड के स्टूडेंट हो तो आप चाहिए मैथ लीजिए, कुछ भी लीजिए, उससे कोई मैटर नहीं करता। ओके, समझ में आ गया होगा, मैंने कई सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को क्लियर करा दी। तो देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की भी बात कर लेते कि भाई एक मेंबर है वो कितने अटेम्प्ट्स दे सकता है। हमने एज तो देख ली, मतलब 21 से 32 साल और फिर रिलैक्सेशन अलग अलग कैटेगरी में है। तो देखिए यहाँ पर सिक्स अटैम्प्ट दिए गए हैं, मतलब जनरल कैटेगरी है उनके लिए कितने, सिक्स अटैम्प्ट मतलब छः अटैम्प्ट दिए गए हैं। ओके, और एससी और एसटी वालों के लिए अनलिमिटेड। अनलिमिटेड का तात्पर्य क्या है? अनलिमिटेड का मतलब ये नहीं है ता उम्र पेपर दे सकते हैं, मतलब जब जब तक इनकी एज ओवर ना हो जाए तब तक ये पेपर दे सकते हैं। जैसे इनकी एज मैक्सिमम कितनी है, थर्टी सेवन, इन लोग बत्तीस साल प्लस पाँच साल का रिलैक्सेशन थर्टी सेवन साल दिया गया है ना, तो थर्टी सेवन साल तक, थर्टी सेवन ईयर तक जब जब तक इनकी एज नहीं हो जाएगी तब तक ये अनलिमिटेड हर साल पेपर दे सकते हैं, इनको रोका नहीं जाएगा। अदर बैकवर्ड क्लास के लिए यहाँ पर तीन एक्स्ट्रा चांस दिए जाते हैं, मतलब छः प्लस तीन बराबर नौ चांस यहाँ पर दिए जाते हैं। ओके, और देखिए इधर जो यहाँ पर देखिए फिजिकल हैंडीकैप वाले जो लोग हैं, जो ई डब्ल्यू एस मतलब इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है और अदर बैकवर्ड क्लास है, एस सी एस टी वाले हैं, तो उधर देखिए नाइन दिए रखे हैं। ओके, तो ये चीज़ आप इधर देख सकते हैं। चलिए ये देखिए जो इधर नाइन है वो जनरल कैटेगरी के लिए इधर दिए रखे हैं। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे देखते हैं। ये चीज़ आप लोगों के लिए ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर ये देखिए, देखिए जो जनरल कैटेगरी है और जनरल कैटेगरी हो गया और जो अदर बैकवर्ड क्लास हो गया, ई डब्ल्यू एस वाला हो गया, इनके लिए नौ अटेम्प्ट्स हैं और एस सी एस टी वाले हैं इन लोगों के लिए अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स दिए रखे हैं, मतलब जब तक तक उनकी एज ना हो जाए तो। ओके, यानी कि वो बयालीस साल तक पेपर दे सकते हैं अगर फिजिकल हैंडीकैप की कैटेगरी में एस सी एस टी वाले मेंबर आते हैं तो। ओके, तो ये चीज़ है। और देखिए यहाँ पर कुछ लोग हैं वो पेपर देने से उनको रोका जाएगा भैया, रिस्ट्रिक्शंस लगाया जाएगा किन के ऊपर। देखिए जो आईएएस का फॉर्म मतलब आईएएस की जिन्हों जिनकी कैटेगरी है वो आईएएस में आ चुके हैं, मतलब पिछले साल उन्होंने पेपर क्वालिफाई कर लिया, अब वो क्या बन चुके हैं, आईएएस बन चुके हैं या फिर आईएफएस बन चुके हैं। ओके, तो इंडियन फॉरेन सर्विस है, अगर वो बन चुके हैं तो उनके लिए भैया इस बार पेपर देने से उनको रोक दिया जाएगा, उनका एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाएगा। ओके, पिछली बार क्योंकि देखिए फॉर्म फिल हो गया, फिर अब इंटरव्यू इंटरव्यू होगा, फिर बाद में जा कर के रिजल्ट आएगा, तो उस आधार पर उनको रोका जा सकता है। और मेडिकल एंड फिजिकल स्टैंडर्ड्स हैं वो कुछ यहाँ पर बताए गए हैं। देखिए जो यहाँ पर अपेंडिक्स तीन है नीचे दिया रखा है उसमें बताया गया है, जो कि देख सकते हैं, वैसे वो उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। उसमें भी आईएएस के लिए भी मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे नहीं चाहिए कि भैया थोड़ा चश्मा उश्मा लगता है, तो आईएएस वाले में तो वैसे ही वैसा नहीं होता है, लेकिन आईपीएस के लिए थोड़ा सा होता है, लेकिन उसमें भी बहुत हार्ड नहीं होता है। जैसे आर्मी उर्मी वालों का होता है, पुलिस वुलिस में होता है, वैसा एकदम नहीं होता है हार्ड टाइप का, थोड़ा सा उसमें सिंपल होता है, ओके। लेकिन फिर भी उसमें देखा जाता है, थोड़ा चेस्ट देखा जाता है, हाइट देखी जाती है और थोड़ा सा रनिंग वनिंग, बहुत कम रनिंग कराया जाता है, ऐसा नहीं बहुत दूर तक दौड़ाया जाता है, थोड़ा बहुत दौड़ाया उड़ाया भी जाता है, तो वो सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अगर फीस की बात करें तो देखिए फीस ज़्यादा नहीं है। देखिए यहाँ पर देखिए फीमेल जो है, महिलाएँ हैं, एकदम बल्ले बल्ले करें, महिलाएँ हैं, एस सी एस टी वर्ग हैं और जो दिव्यांग लोग हैं, फिजिकल हैंडीकैप वाले जो लोग हैं, उनके लिए जीरो पेमेंट है, मतलब कोई तन कोई भी फीस नहीं देनी है, जीरो यहाँ पर फीस है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें कि सौ रुपये फीस रखी गई है, जो लोग यहाँ पर आते हैं, जैसे जनरल कैटेगरी हो गया, अदर बैकवर्ड क्लास हो गए और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं, तो उन लोगों के लिए सौ रुपये फीस रखी गई है। और उस UPSC फीस ज़्यादा नहीं रखता, सौ रुपया फीस है सिर्फ, आराम से पे कर सकते हैं। और मेंस में दो सौ रुपये फीस होती है, वो भी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, जैसा आप लोग जानते होंगे। ओके, तो देखिए ये सारी चीज़ें दे रखी हैं और फॉर्म तो जल्दी से जल्दी आप लोगों को डाल ही देना है। How to apply, how to apply पर हम लोग बात ही कर चुके हैं भाई। ओटीआर के थ्रू आप लोग कर सकते हैं जा करके, आप लोगों के लिए U P S C online dot N I C dot in पर आप जा सकते हैं। जो देखिए यहाँ पर बताया गया है मॉडिफिकेशन, जो हम लोग ऊपर बात कर चुके हैं कि आप लोग फॉर्म को संशोधन कर सकते हैं इस डेट के बीच में, मतलब 6 मार्च से लेकर के 12 मार्च के बीच में आप पेपर में संशोधन कर सकते हैं, वो पेपर में नहीं मतलब फॉर्म में संशोधन कर सकते हैं अगर कोई समस्या आती है तो, मतलब अगर कोई गलती से गलत आपसे सबमिट हो जाता है तो। ओके, देखिए ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। अभी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं लास्ट डेट। तो लास्ट डेट तो पता है, पाँच मार्च लास्ट डेट है, शाम छः बजे पोर्टल भैया बंद हो जाएगा, लेकिन उससे पहले ही भर देना है, एकदम ताबड़तोड़ रूप से भर देना है। ओके, तो देखिए और यहाँ पर चेंज कैटेगरी, देखिए यहाँ पर बता दिया है UPSC ने, देखो भाई एक बार तुमने भर दिया, भरने के बाद तुम्हारी कैटेगरी चेंज नहीं होगी, रिजर्वेशन तुमको नहीं मिलेगा। जैसे आप एससी से एसटी में आना चाहते हैं, एसटी से एससी में आना चाहते हैं, ओबीसी से आप एससी एसटी में आना चाहते हैं, या फिर किसी से आप किसी में कन्वर्ट होंगे, वो भाई कन्वर्ट नहीं करेगा। आप रो गिड़गिड़ाओ कुछ भी करो, वो नहीं चेंज करने वाला। तो पहले ही से इसी वजह से फॉर्म भरते समय ही ध्यान रखना है। ओके, तो ये चीज़ है। देखिए एक बार फॉर्म भर जाएगा तो भाई उसको वापस नहीं लिया जा सकता है, मतलब कैंडिडेट के पास में ये ऑप्शन नहीं है। ओके, और ये सारी चीज़ें एग्जामिनेशन के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा बताया गया है कि प्री मेंस का कैसा होगा सिस्टम, तो आप इधर प्री मेंस का एग्ज़ाम देख सकते हैं। देखिए प्रीलिम्स का एग्ज़ाम होगा, वो दो पेपर होंगे उसमें, जैसा आप लोग जानते हैं एक जीएस का होता है, एक सी सेट का होता है, सी सेट क्वालिफाइंग होता है, दोनों दो दो सौ मार्क्स के होते हैं, दो दो घंटे के होते हैं। जो जीएस फर्स्ट पेपर होता है इसमें सौ क्वेश्चन होते हैं, जीएस सेकंड पेपर होता है इसमें अस्सी पेपर होते हैं, और उसमें क्वालिफाई सिर्फ सी सी सेट में सिर्फ तैंतीस परसेंट लाना पड़ता है, यानी कि लगभग में अस्सी में से सत्ताईस क्वेश्चन सही करने पड़ते हैं और आप बल्ले बल्ले कर सकते हैं। वहीं जो जीएस का पेपर होता है उसमें मेरिट बेस पर होता है, उसमें आपको मेरिट बनानी पड़ती है भाई, और उसमें क्या आता है, पूरा जीएस का पोर्शन आता है जो आप लोग पढ़ते होंगे। मेंस की बात करें तो देखिए मेंस में दो क्वालिफाई नेचर के पेपर होते हैं, मतलब पेपर ए और पेपर बी। पेपर ए जो होता है उसमें से आपको एक जो हमारी आठवीं अनुसूची है संविधान में दे रखी है आठवीं अनुसूची है, उसमें जो बाईस भाषाएं हैं उनमें से आप इसको चूज़ कर सकते हैं। ओके, तो उन उनमें आप को उस चूज़ करके उसमें एक, एक लैंग्वेज में आपको पेपर देना होता है। और यहाँ पर एक एट शेड्यूल में देखिए दे रखी है, ये यहाँ पर बताया गया है। और साथ में एक पेपर होता है, वो पेपर भी जो इंग्लिश में होता है, और ये भी मतलब ये दोनों क्या हैं, मैंडेटरी हैं, कंपलसरी हैं, ये देने होते हैं। लेकिन एक क्वालिफाइंग नेचर की होती है, इसकी मेरिट नहीं बनती है, तीन तीन सौ मार्क्स के होते हैं। लेकिन यहाँ पर क्वालिफाइंग कितना होता है, तैंतीस परसेंट नहीं लाना होता है, यहाँ सिर्फ पच्चीस परसेंट लाना होता है, और ये भी रिटर्न टाइप के पेपर होते हैं। फिर उसके बाद में देखिए मेरिट जिनकी बनती है उसमें देखिए पहला पेपर होता है वो ऐसे का होता है, चार पेपर जीएस के होते हैं, दो पेपर ऑप्शनल के होते हैं, और ये सभी के सभी 250 250 मार्क्स के होते हैं। यहाँ पर देखिए ये चीज़ ध्यान रखने की है, जो क्वालिफाइंग पेपर के होते हैं, जो क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं वो तीन तीन सौ मार्क्स के होते हैं, लेकिन और शेष कितने होते हैं, दो सौ, दो सौ, दो सौ पचास मार्क्स के पेपर होते हैं। ओके, तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं कि ये सारे पेपर होते हैं। फिर इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू जो होता है वो भी दो सौ पचास मार्क मार्क्स का होता है। तो इस तरह से सत्रह सौ पचास मार्क्स जो आपका मेंस का पेपर होता है, और दो सौ पचहत्तर मार्क्स जो हैं वो आप आपके मिला करके इतने मार्क्स टोटल हो जाते हैं। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए लैंग्वेज के बारे में भी बताया गया कि आप पेपर किस किस माध्यम में दे सकते हैं। तो देखिए आप पेपर है इंग्लिश और साथ में जो हमारी आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं दे रखी हैं उनमें आप किसी भी भाषा को चुन करके आप उसमें पेपर दे सकते हैं। तो देखिए इधर लैंग्वेज दे रखी है, उधर आपको कौन सी स्क्रिप्ट यूज करनी है, इधर स्क्रिप्ट के बारे में बता दिया गया है। तो UPSC ने स्पेशली मेंशन कर दिया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बहुत सारी यहाँ पर वो सभी लैंग्वेज लिखी हुई हैं जो आपने संविधान की आठवीं अनुसूची में आप लोग पढ़ते होंगे। यहाँ पर लिस्ट ऑफ ऑप्शनल सब्जेक्ट के बारे में बताया है, तो आप इनमें से कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट चुन सकते हैं। एक ऑप्शनल के दो पेपर होते हैं, दो दो पेपर यहाँ पर देने पड़ते हैं। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को मैं यहाँ पर बता देता हूँ। देखिए जो जैसे एक बंदा है वो जीएस के पेपर चार होते हैं। ओके, कितने पेपर होते हैं, चार पेपर होते हैं, और एक ऐसे का भी होता है, तो मैं प्लस एक और कर देता हूँ, ऐसे मतलब पाँच लिख दिया मैंने, एक लिखना चाहिए था, टोटल पाँच हो गए ना। इनको जैसे कोई बंदा है वो चाहता है मैं किसमें लिखना चाहता हूँ, हिंदी में लिखना चाहता हूँ, लेकिन जो देखिए ऑप्शनल है ऑप्शनल पेपर है, ऑप्शनल सब्जेक्ट है ना, तो ऑप्शनल सब्जेक्ट को वो चाहता है मैं इंग्लिश लैंग्वेज में लिखना चाहता हूँ, मतलब इंग्लिश में लिखना चाहता हूँ, तो क्या वो ऐसा कर सकता है? तो डेफिनेटली कर सकता है कि देखिए वो जीएस और एसए को वो हिंदी में लिखे, हिंदी भाषा में उसने लिखा, और ऑप्शनल को जैसे उसने ऑप्शनल सोशोलॉजी लिया या फिर कोई और सब्जेक्ट लिया उसने, वो सब्जेक्ट ऑप्शनल सब्जेक्ट को इंग्लिश में देना चाहता है तो दे सकता है। ये फैसिलिटी UPSC ने दे दी है। तो देखिए ये ध्यान रखना है। और देखिए ईच पेपर के लिए तीन घंटे का समय, जो मेंस का पेपर होगा, जैसे प्री का पेपर दो घंटे के लिए होता है, यहाँ पर मेंस का पेपर होता है वो तीन तीन घंटे का होता है, जैसा आप इधर देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। ओके, और सारी यही सेम चीज़ें बताई हैं, और कोई इसमें ऐसा कोई रॉकेट साइंस वाली चीज़ नहीं है। और इधर क्या स्टार्ट हो जाता है, इधर अच्छा वही बताया गया है, जनरल इंस्ट्रक्शन के बारे में थोड़ा सा बताया गया है, जो अपने लोगों का यहाँ पर मतलब का नहीं है। ओके, तो देखिए यहाँ पर आई करेक्शन और बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया गया है, विजन उजन के बारे में, तो इधर ये परसेंटेज हैं वो लोग देख सकते हैं जिनको आवश्यकता है, और अपने लोगों को तो इधर आवश्यकता नहीं है। और इसी तरह से देखिए प्रीलिम्स का अब क्या आ गया, सिलेबस आ गया। अब इधर सिलेबस देखने को मिलेगा पूरा, ये नीचे क्या है पूरा सिलेबस है, आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आप लोगों को जो टेलीग्राम का लिंक होगा उसमें भी दे दूंगा, और अदर आप लोगों को ना मिले तो आप लोग मैसेज कर दीजिएगा, मैं उसमें भी लिंक दे दूंगा। ओके, इस तरह से। तो देखिए अभी मैं आपको कुछ चीज़ें और बताने जा रहा था, वो चीज़ें आप लोग सुन लीजिएगा। जैसे देखिए अभी हम लोगों ने देखा है कि ये आपको डेट तो पता चल गई, जैसे चौदह फरवरी से फॉर्म भरे जा रहे हैं, पाँच मार्च को अंत हो जाएगा भाई, और पेमेंट फीस है वो भी पाँच मार्च को है, तो जल्दी से आप लोग कर दीजिएगा। करेक्शन है छः से बारह मार्च के बीच में क्या होगा भाई, करेक्शन होगा। अगर पेपर में संशोधन करना है तो वो कर सकते हैं। प्री की डेट है वो छब्बीस मई को, छब्बीस मई को प्री की डेट देखने को मिलेगी, और तीन सप्ताह पहले एडमिट कार्ड आ जाएगा। यहाँ पर जनरल कैटेगरी और अदर बैकवर्ड क्लास और ई डब्ल्यू एस हैं, उन लोगों के लिए सौ रुपये फीस है, और सबके लिए भाई नील फीस है, कोई फीस वीस पे नहीं करनी है। मिनिमम एज इक्कीस साल, मैक्सिमम एज बत्तीस साल, और साथ में रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। ओके, फोटो है, फोटो इस तरह से आपको लगाना है, ये ध्यान रखना है आप लोगों के लिए कि इसमें लेटेस्ट फोटो होना चाहिए दस दिन का अंदर का, और बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए यहाँ पर, और डेट भी नीचे आपको मेंशन करनी है, और आप इसको एडिट भी करा सकते हैं, खुद भी एडिट कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल होता है, परेशानी वाली बात कोई भी नहीं है। देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, नॉन क्रीमीलेयर सर्टिफिकेट बनवा बनवाएंगे। अगर आप अदर बैकवर्ड क्लास में आते होंगे तो आपको नॉन क्रीमीलेयर एक सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है। जनरल वालों के लिए कोई आवश्यकता नहीं है, जो रिजर्वेशन जो लोग लेना चाहते हैं, और एस सी एस टी वालों के लिए भी कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर अदर बैकवर्ड क्लास होते हैं उनके लिए नॉन क्रीमीलेयर सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर एक महत्वपूर्ण डेट है कि एक चार, यहाँ पर एक तारीख चौथा महीना, यहाँ पर इस तरह से कर देता हूँ, चौथा महीना और 2023। ये डेट देखिए बहुत महत्वपूर्ण है कि 1 अप्रैल 2023 को या फिर इसके बाद का वो आ, होना चाहिए सर्टिफिकेट। यानी कि अगर आपका इस डेट से पहले का, इस डेट से पहले का है, अगर आपके पास में सर्टिफिकेट नॉन क्रीमीलेयर सर्टिफिकेट इससे पहले का है तो आप फॉर्म नहीं डाल सकते हैं, आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलेगा। रिजर्वेशन का फ़ायदा तभी मिलेगा वो आपका सर्टिफिकेट है वो आपका इस डेट के बाद का ही होना चाहिए। तो अब आपको क्या करना है, आपका तो नहीं होगा भाई, मैक्सिमम लोगों का नहीं होगा, मेरे को पता है, कोई भी पहले से बनवा के नहीं रखता है। UPSC ने ये बड़ा गंदा काम किया है, पहले दो से तीन साल तक का चलता था पहले का, अब क्या है हर साल ये नया बनवाने लगी है भाई, लास्ट ईयर से एकदम डिट्टो टाइम का मांगती है। तो ये समस्या एक बड़ी समस्या है यहाँ पर। अब देखिए ये इसका क्या करना है, तो आप एक पोर्टल पे जाकर के सिंपली या फिर आपके पास में जो भी जन सेवा केंद्र हो वहाँ पर जाकर के आप अपना नॉन क्रीमीलेयर सर्टिफिकेट है वो बनवा लीजिएगा। अदर बैकवर्ड क्लास वाला, अन्य पिछड़ा वर्ग वाला बनवा सकते हैं। लेखपाल से मिलिएगा तो तुरंत बन जाएगा। लेखपाल जी हैं, एक दो दिन में बना करके आपको दे देंगे। अगर आप लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं ज़बरदस्त तरीके से, तो आप प्रैक्टिस करने के लिए हम आप लोगों के लिए प्रीवियस ईयर और एनसीईआरटी बेस लेकर के आए हैं, जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो थोड़ा सा। तो जो रिवीजन, जैसे कि आप एनसीईआरटी रिवीजन करते हैं, बहुत सारे रिवीजन करते हैं, तो उनका कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए यहाँ पर वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन, मतलब छोटे छोटे क्वेश्चन है जो आपकी अप्रोच क्लियर करेंगे, और फैक्चुअल क्वेश्चन इसमें नहीं दिए रखे हैं। आपको छोटे वाले क्वेश्चन और बड़े वाले क्वेश्चन, मिक्स क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सभी के सभी आयोग के द्वारा पूछे गए क्वेश्चन हैं जो UP PCS, R O A R O और UPSC के एग्जाम में पूछे गए हैं, वो आप लोग यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में सौ टेस्ट पेपर से ज़्यादा टेस्ट पेपर यहाँ पर मिल रहे हैं। और मैंने करंट अफेयर के भी टाइप करा दिए हैं, लगभग में 500 क्वेश्चन करंट अफेयर के टाइप करा दिए, 300 क्वेश्चन और करंट अफेयर के टाइप करा देंगे, तो टोटल 800 क्वेश्चन करंट अफेयर की भी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी और शेष लगभग में 10,000 से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस इधर आप लोगों की जीएस की हो जाएगी, जिससे कम समय में आप लोग ज़्यादा आउटपुट दे पाएंगे। और जो ये टेस्ट सीरीज़ है वो ऑलरेडी पड़ी हुई है, तो आप लोग उसको जैसे देखिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। और एक चीज़ और महत्वपूर्ण आपको बतानी है वो भी बता देता हूँ। देखिए पहले इसके बारे में बता देखिए, जैसे इस ग्रुप को आप ज्वाइन हो जाएंगे, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। देखिए इसका लिंक आपको मिल जाएगा इस तरह से। ये देखिए ये मैसेज आपको मिलेगा ना कमेंट बॉक्स में, तो ये पहला वाला इधर देखिए लिंक है hundred test series quiz P Y Q और N C R T base है, इस पर क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको बहुत सारा प्रॉफिट मिलेगा। देखिए इसमें क्या है, ऑलरेडी इसमें टेस्ट सीरीज़ पहले की पड़ी हुई है क्योंकि ये चल रही है अभी, तो यहाँ पर कुछ टेस्ट सीरीज़ टेस्ट पेपर आपको पहले से ही पड़े हुए मिलेंगे। तो ये हमेशा आप ध्यान रखिएगा, ये ऐसे डिलीट नहीं होंगे, छः सात महीने तक रहेंगे। तो जैसे आज आप लोग ज्वाइन किए तो पहले के टेस्ट भी इसमें पड़े हुए हैं, तो आप क्या करिएगा, जैसे एक दिन में दो दो टेस्ट पेपर लगाइए, क्योंकि सौ टेस्ट पेपर हैं, आपके पास में नब्बे दिन का समय है। और कुछ लोग इस वीडियो को बाद में भी देख रहे होंगे, मतलब लगभग में पंद्रह बीस दिनों के बाद भी कुछ लोग इसको देख रहे होंगे, तो वो लोग भी क्या कर सकते हैं, इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। एक दिन में दो दो तीन तीन टेस्ट पेपर आप लोग दे सकते हैं। कम समय लगेगा इसमें क्योंकि छोटे क्वेश्चन भी है, बड़े क्वेश्चन भी है, तो मिक्स में लगभग में एक से डेढ़ घंटे में आपकी प्रैक्टिस हो जाया करेगी, चेक नहीं करना पड़ा करेगा, बर्डन थोड़ा सा कम हो जाएगा और अच्छे से आप लोग अपना देख सकते हैं किस तरह से हम यहाँ पर इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं। लगभग में एक सौ छियासठ लोग हैं वो इसमें पे, पे करके ज्वाइन हो गए हैं, आप भी ज्वाइन हो सकते हैं। इस तरह से देखिए इसमें टास्क बास मतलब वो बता दिया जाता है, शेड्यूल पूरा बता दिया जाता है कि आपको किस टेस्ट पेपर में कौन से डेट को कौन सा टेस्ट पेपर होगा, उसमें क्या पूछा जाने वाला है। अभी इकोनॉमिक्स इसके अंदर चल रहा है, जैसे आप देख सकते हैं कि आज चौदह तारीख है, अब पंद्रह तारीख हो गई है अब क्योंकि रात हो गई है, तो आज यहाँ पर देख सकते हैं टेस्ट नंबर पैंतालीस चलने वाला है, तो आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। और देखिए और टेस्ट सीरीज़ के ग्रुप हैं, जो टेस्ट सीरीज़ अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो जैसे देखिए विजन सत्तरवें नंबर का आ गया है, और विजन है वो तेईसवें नंबर का आ गया, सॉरी ड्रस्टी है वो सत्तरवें नंबर तक के आ गया है, ड्रस्टी हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। तो इस तरह से आप लोग इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं टेस्ट सीरीज़ को। तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के लिए चलाई जा रही हैं, आप लोग प्रॉफिट उठा सकते हैं अगर आप लोग हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं बताने जा रहा था, सॉरी आपको भूल गया बताना। देखिए देखिए यहाँ पर फ़ोटो और सिग्नेचर है वो भी आप यहाँ पर डालना है, वो मतलब फॉर्म फिल करते वक्त जब आप लोग डालेंगे तो उसमें देखिए यहाँ पर बोला गया है कि अगर आप फो, फोटो डालेंगे तो वो 300 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पर पिक्सल भी बता दिया, 550 पिक्सल से 550 पिक्सल के बीच में होना चाहिए या फिर 1000 से 1000 पिक्सल के बीच में होना चाहिए। और इसी तरह से इसी तरह से अगर सिग्नेचर की बात करें तो 350 पिक्सल से 350 पिक्सल के बीच में होना चाहिए या फिर 550 पिक्सल से 550 पिक्सल के बीच में होना चाहिए। और इसका साइज है 300 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए, यानी कि जो फाइल का साइज होगा वो कितना होना चाहिए, 20 के बी से लेकर के 300 के बी के बीच में होना चाहिए। और ये किस फॉर्मेट में होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। ओके, तो ये कुछ चीज़ें आप लोगों को ध्यान रख लेनी है। फोटो कैसे कन्वर्ट किया जाता है, कैसे किया जाता है, तो वो आप यूट्यूब पे हज़ारों वीडियो पड़ी होंगी, आप उसको देख सकते हैं कि how to edit photo. तो how to edit photo आप लोग देखेंगे तो पिक्सल लैब या फिर कंप्यूटर चलाते हैं तो वहाँ पर पेंट वेंट में जाकर के बहुत ही सिंपल से आप लोग फोटो को एडिट कर सकते हैं। और फोटो तो यहाँ पर वैसे भी एडिट करना पड़ेगा क्योंकि आपको डेट डेट और नाम तो एडिट करना ही करना पड़ेगा, तो इस वजह से। ओके, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताने की कोशिश की। अगर कोई भी चीज़ छूट जाती है तो आप लोग कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। वैसे मैंने कोशिश किया है कि मैक्सिमम चीज़ मैं आप लोगों की कवर कर दूँ। यहाँ पर जो नोटिफिकेशन में दिया था आपकी शत प्रतिशत इसमें चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं जो आपकी महत्वपूर्ण की थी। सिलेबस नहीं बताया क्योंकि सिलेबस बताने बैठता प्री मेंस का तो लेक्चर बहुत लंबा हो जाता। तो चलिए इस लेक्चर को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। अगर आपको पसंद आए तो दोस्तों के साथ।